आदरणीय मोदी जी के सितारे बहुत बुलंद है। आदरणीय मोदी जी को बहुत ध्यान से पब्लिक सुने। अब सुलभ शौचालय कितना इंपॉर्टेंट है ये सब लोग जानते हैं। आप एक टाइम बिना खाए रह सकते हैं, अगर प्रेशर आ गया तो आप एक मिनट में अपनी लीला खराब हो जाएगी। फाइनल इनकी तीन सौ बयासी सीट फाइनल आ रही है। जहां भी जाते हैं किसी भी कंट्री में या इंडिया के किसी कोने में भी, तो सबसे पहले वो अपना देवस्थल खोजते हैं कि वहां कौन सा देव सिद्ध पीठ है। कुर्सी मिलना ना मिलना ये तो समय की मार है। Rahul Gandhi जी का सबसे बड़ा राजयोग तीन प्रधानमंत्री के घर में जन्म लेना, और आज कुर्सी नहीं है केवल, बाकी सारा राजयोग वाली सुविधाएं उनके पास उपलब्ध है। वर्ल्ड में कहीं भी किसी भी प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति या किसी राजा के यहाँ कोई फंक्शन है, जैसे महारानी विक्टोरिया के यहाँ, तो एक वन पीस कार्ड इनवाइट केवल गांधी परिवार को मिलता है। इसे राजयोग कहते हैं। दो हज़ार उनतीस के बाद शायद वो प्रधानमंत्री बन सकते हैं, ऐसा मेरा एक आज का समय क्वेश्चन के अनुसार एक सवाल का जवाब। हाँ, सौ परसेंट bjp आ रही है, बिल्कुल इसमें कोई शंका नहीं।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आशा शर्मा और आप देख रहे हैं saugandh tv. दोस्तों, बहुत जल्द जो है वो लोकसभा के चुनाव आने वाले हैं और उसको लेकर हर पार्टी जो है वो अपनी अपनी तैयारियों में लगी हुई है। वहीं पे बात करें, विपक्ष जो है वो एकजुट हो गया, एकजुट होके अपनी किस्मत आजमाने की ओर है, क्योंकि कहीं ना कहीं एक डर है, क्योंकि bjp गारंटी ले रही है कि मोदी की गारंटी चलती है, bjp गारंटी ले रही है कि अब की बार चार सौ पार होगा। लेकिन इसी के बीच में सबसे बड़ी जो बात है वो ये है कि गणित क्या कहता है, ज्योतिष शास्त्र क्या कहता है कि चौबीस में कौन से राजनेता के सितारे जो हैं वो बुलंद होंगे। तो इसी के ऊपर सारी चर्चा करेंगे, क्योंकि हर पार्टी अपने जोर लगा रही है, Rahul Gandhi भी पूरा जोर लगा रहे हैं। लेकिन इसी के ऊपर हम बात करेंगे कि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार किसके सितारे इस बार बुलंद हैं। ऐसी क्या बात है कि PM Modi का नाम जो है वो इस वक्त इतना ज़्यादा चर्चित हो रखा है। तो हमारे साथ में आचार्य कृष्ण जी इस वक्त मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। लोकसभा चुनाव जो है वो बहुत नज़दीक है कृष्ण जी, मोदी मोदी हो रही है हर जगह, हर जगह मोदी की गारंटी चल रही है, तो क्या लगता है कि सितारे क्या कहते हैं मोदी जी के?
देखिए, आदरणीय मोदी जी के सितारे बहुत बुलंद है। पहले उनकी पत्रिका के उसे पे थोड़ा सा सभी को बताया जाए उनकी जन्म कुंडली क्या कहती है। उनकी जन्म कुंडली में जो सबसे बड़ा जो उनकी आज लोकप्रियता का राज है वो बताते हैं।
उनका वर्षिक लगन वर्षिक राशि है। मंगल चंद्रमा खुद लगन में महालक्ष्मी योग बना के बैठा है, जिसे नारायण प्राप्ति योग कहते हैं, उसे महापंच पुरुष रुचक योग भी कहते हैं। वर्तमान में उनकी लगन की दशा मंगल की दशा चल रही है, जो उनको अभी ढाई साल मंगल का और अभी उनके ऊपर प्रभाव रहेगा, उसके बाद राहु की दशा आएगी। आदरणीय मोदी जी को बहुत ध्यान से पब्लिक सुने और समझें तो मेरा पर्सनल मत तो ये कहता है कि देखिए, जब फर्स्ट बार वो प्रधानमंत्री बन के आए थे लाल किले पे, तो लाल किले जैसे प्रांगण से उन्होंने एक छोटा सा विषय बताया आम जनता के लिए कि भाई हमारे देश में सुलभ शौचालय की बहुत प्रॉब्लम है। विपक्ष ने बड़ी खिल्ली उड़ाई। अब सुलभ शौचालय कितना इंपॉर्टेंट है ये सब लोग जानते हैं। आप एक टाइम बिना खाए रह सकते हैं, अगर प्रेशर आ गया तो आप एक मिनट में अपनी लीला खराब हो जाएगी।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो उन्होंने कितना गहरा मुद्दा छेड़ा और बाद में उन्होंने पूरे देश के अंदर सुलभ शौचालय जैसे निर्माण कराए। और उनको एक, मुझे तो ऐसा लगता है वो एक शक्ति उनके साथ कोई काम कर रही है जो 500 सालों में किसी को भी ये, ये योग प्राप्त नहीं हुआ, प्रभु श्री राम का प्राण प्रतिष्ठा उनके हाथों से हुआ।
हाँ। हम्म।
तो मेरा तो ये कहना बहुत सौभाग्य है उनका, और ये हमारा भी सौभाग्य है, हमें ऐसा प्रधानमंत्री मिला। और आने वाले समय में हमारा जो गणित है वो ज्योतिष का वो ये कहता है फाइनल इनकी तीन सौ बयासी सीट फाइनल आ रही है। इसको रिकॉर्ड कर लीजिए इस वाणी को, ताकि रिजल्ट आने के बाद फिर हम लोगों से मिले और बताएं कि हमने पहले बताया था।
हाँ, हाँ।
तो कमाल का राजयोग है और बिल्कुल बहुत बढ़िया काम करेंगे देश के लिए और कर रहे हैं, इसमें कोई कोई शंका नहीं। आप मोदी जी को कभी भी सुनिए, ये मैं आम आवाम जनता के लिए बात बता रहा हूँ, जब आप सुनेंगे तो ऐसा सुनेंगे कि हम पहली बार ये सुने हैं।
बिल्कुल।
प्रधानमंत्री का ओहदा पे बैठ के एक आम वर्ग जो छोटे लेबर लोग हैं उनके चरण धोना, क्या आज तक कोई देश में प्रधानमंत्री ने चरण धोए? और उनकी लोकप्रियता का जो राज है वो अब मैं बताता हूँ। मोदी जी के पास दो पॉइंट बहुत जबरदस्त है। एक तो वो हिंदी में बोलते हैं और वो वर्ल्ड में किसी कोने में भी जाते हैं तो हिंदी में बोलते हैं। और हिंदी हमारे देश में क्या पूरे वर्ल्ड में करीब करीब काफ़ी क्या पिचासी परसेंट आदमी हिंदी सुनता है, सुनना पसंद करता है।
सुनता है,
और वो अपने विचारों को रखते हैं और उन विचारों को जनता सुनती है। इससे पहले कई प्रधानमंत्री बने, मनमोहन जी, देवगौड़ा जी, नरसिंह राव, उनको पब्लिक को पता ही नहीं चला वो क्या बोल गए, क्योंकि हिंदी हमारे यहाँ मेन है ना, ये एक उनका राज रहा। दूसरा, वो जहाँ भी जाते हैं किसी भी कंट्री में या इंडिया के किसी कोने में भी, तो सबसे पहले वो अपना देवस्थल खोजते हैं कि वहाँ कौन सा देव सिद्ध पीठ है, वहाँ जाके वो माथा टेकते हैं। ये दो राज अगर उन्होंने अपनाए हैं तो आज वो लोकप्रिय हो गए, लोगों के दिलों पे राज कर रहे हैं।
अगर अगर कुंडली की बात करें कृष्ण जी, तो कुंडली में ऐसा कौन सा ग्रह है जो कि लोकप्रियता दिलवाता है?
दसम भाव में शनि का होना, कर्म क्षेत्र में उनको कर्म का प्रधान दाता बनाया, न्यायाधीश उनके साथ है, न्यायाधीश यानी शनि, शनि की उनके ऊपर बड़ी कृपा है।
हाँ। हाँ।
और जो लगन और राशि है वो प्रभु श्री राम का, जैसे करक लगन करक राशि, कृष्ण जी भगवान का वर्ष लगन वर्ष राशि, वैसे ही मोदी जी का वार्षिक लगन वार्षिक राशि। तो ऐसे सेम लगन सेम राशि, जो ज्योतिष के जिज्ञासु प्रोग्राम सुन रहे हैं तो उनके लिए सूत्र है, किसी भी जातिक का सेम लगन सेम राशि होगा, वो ऐसा काम करके पृथ्वी से जाते हैं कि उनको 100, 200, 500 साल लोग जनता याद करती है,
हाँ, हाँ। याद रखती है, मतलब इतिहास बना दे।
यस।
तो इतिहास के ऊपर ही अगर बात की जाए तो congress का एक अपना इतिहास रहा है और ये भी बोला जाता है कि शहजादे के लिए जगह जगह पे उनको खड़ा करने की कोशिश की, भारत जोड़ो न्याय यात्रा निकाल रहे हैं अभी Rahul Gandhi, जनता के बीच में जा रहे हैं, प्रेम बटोरने की कोशिश कर रहे हैं। क्या उनकी कुंडली में कुछ ऐसा कोई ग्रह का समावेश नहीं बन पाता है कि उनको जो है वो कभी प्रधानमंत्री बन पाएंगे या फिर उनको राज सुख मिलेगा? देखिए, ये तो नहीं बोल सकते कि उनको राज सुख नहीं, क्योंकि एक राज घराने से ताल्लुक रखते हैं Rahul Gandhi, लेकिन राज सुख जिस लालसा से वो आगे बढ़ रहे हैं उसको लेके आप क्या सोचते हैं सितारे?
देखिए, Rahul Gandhi जी की पत्रिका हमारे पास नहीं, फिर भी एक ऐसा राजयोग बताता हूं जिसको आज सुनेंगे लोग पहली बार, तो वो कहेंगे कि हाँ ये राजयोग होता है।
हाँ,
कुर्सी मिलना ना मिलना ये तो समय की मार है। एक सबसे बड़ा राजयोग पूरे विश्व में आप सर्वे कीजिए, कोई ऐसा बंदा मेरी टेबल पे मेरे सामने नहीं है जिनका तीन प्रधानमंत्री के घर में जन्म लेना।
हाँ।
Rahul Gandhi जी का सबसे बड़ा राजयोग तीन प्रधानमंत्री के घर में जन्म लेना, और आज कुर्सी नहीं है केवल, बाकी सारा राजयोग वाली सुविधाएं उनके पास उपलब्ध है।
हम्म,
और एक सबसे बड़ी विशेषता मैं बताता हूं इस घराने की, वर्ल्ड में कहीं भी किसी भी प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति या किसी राजा के यहाँ कोई फंक्शन है, जैसे महारानी विक्टोरिया के यहाँ, तो एक वन पीस कार्ड इनवाइट केवल गांधी परिवार को मिलता है, इसे राजयोग कहते हैं, बाकी को नहीं मिलता है।
हम्म, बिल्कुल,
ये लोगों
मतलब आपका ये कहना है कि अगर पहले पूर्व जो प्रधानमंत्री रहे हैं, मनमोहन भी अगर रहे हैं, तो उनको भी नहीं मिलेगा, लेकिन गांधी परिवार को जरूर हाँ।
फाइनल मिलता है जी। और उसके बाद देखिए Rahul Gandhi जी की एक विशेषता बताता हूँ, इसके लिए क्षमा चाहता हूँ, बताना इसलिए पड़ेगा, बिना बताए लोगों को समझ नहीं आएगी। अकेला वन पीस बंदा है जो बहुत बड़े दल से अकेला फाइट कर रहा है। फाइट करने का मतलब लड़ाई लड़ रहा है।
बिल्कुल।
और रही कामयाबी की बात, तो ये एक समय की मार है। जब समय सितारा आएंगे तो प्रधानमंत्री कोई बनना कोई बड़ी बात नहीं है। जरूर निश्चित उनकी कुंडली में भी राजयोग है। दो हज़ार उनतीस के बाद शायद वो प्रधानमंत्री बन सकते हैं, ऐसा मेरा एक आज का समय क्वेश्चन के अनुसार एक सवाल का जवाब।
मतलब दो हज़ार उनतीस के बाद जो है वो Rahul Gandhi जो है वो कुछ कुर्सी हासिल जो है वो कर पाएंगे। अभी फिलहाल तो जो है अगर बात की जाए लोकसभा चुनाव में तो अमेठी को लेके भी खतरा दिख रहा है।
देखिए, खतरा अभी समय की मार है और सबसे बड़े भाग्यशाली तो वो तब हैं मोदी जी, अमित शाह जी या bjp के जितने भी कार्यकर्ता हैं, उनको ट्रेनिंग सेंटर का जो विषय मिला है सीखने का, वो बहुत हीरे की तरह, कोहिनूर की तरह तरासे जाएंगे।
मतलब तराश के bjp लेके आएगी
और वो जब सीख के बाहर आएंगे तब देखिएगा Rahul Gandhi का सितारा, किसे Rahul Gandhi कहते हैं।
जी। तो अभी तो फिलहाल मतलब चौबीस में आपको लग रहा है कि bjp का आने का?
हाँ, सौ परसेंट bjp आ रही है, बिल्कुल, इसमें कोई शंका नहीं, कोई इसमें वो नहीं है। हमारा ज्योतिष मैथ है, हम अपने ज्योतिष मैथ की बात कर रहे हैं क्योंकि हम राजनीति से कोई हमारा संबंध नहीं है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद कृष्ण जी। तो देखिए लोकसभा चुनाव को लेके पल पल के अपडेट हम आपको दे रहे हैं, हम आपको बता रहे हैं जनता का रुझान क्या है, हम आपको बता रहे हैं ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जो है वो लोकसभा चुनाव में क्या होने वाला है। फिलहाल के लिए बने रहिए हमारे साथ और ये देखना दिलचस्प होगा कि लोकसभा चुनाव में किसकी पार्टी जो है वो चमकता हुआ सितारा बन के बाहर निकलती है। बने रहिए।
आप देख रहे हैं Saugandh TV, सौगंध वतन की।